हेलो दोस्तों, मैं santosh gupta और आप देख रहे हैं optical world. दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि आपका फेवरेट सनग्लास ray ban इतना महंगा क्यों मिलता है? दोस्तों, आज मैं इसके ऊपर से पर्दा उठाने वाला हूं कि आपका ये ray ban sunglasses इतने महंगे क्यों मिलते हैं। इसके ऊपर जो भी कारण है ये सनग्लास महंगा होने के, आज उसको पॉइंट वाइज मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको अच्छी तरह से पता चलेगा कि एक सनग्लास इतना महंगा क्यों आता है, इसके अंदर क्या क्वालिटी यूज़ की जाती है, इसके अंदर क्या Material यूज़ किया जाता है, इसकी हिस्ट्री कितनी पुरानी है, इन सारी बातों पे आज मैं चर्चा करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। दोस्तों, ray ban sunglasses इतना महंगा क्यों आता है, ये जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं ray ban sunglasses के हिस्ट्री के बारे में। ray ban sunglasses 1930 में फर्स्ट टाइम लॉन्च हुआ था। इसमें ये जो सनग्लास है ray ban, ये फर्स्ट टाइम अमेरिकन जो पायलट हैं, अमेरिकन नेवी पर्सन के लिए बनाया गया था और इसको बनाने वाली जो कंपनी थी वो थी बॉसोनलॉम। बॉसोनलॉम ने फर्स्ट टाइम इसको बनाया था अमेरिकन पायलट्स के लिए, जिनको कि जब ये वो सी के ऊपर यानी समुद्र के ऊपर से उड़ते थे तो उनको ग्लेयर का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता था। उसके लिए अमेरिकन गवर्नमेंट ने उनको ये sunglasses बनाने के लिए बोला था। ये फर्स्ट टाइम 1937 में आम पब्लिक के लिए ray ban sunglasses को लॉन्च किया गया था, उसका एविएटर मॉडल, जो कि 1937 में फर्स्ट टाइम लॉन्च किया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि ray ban sunglasses अब से लगभग 80-90 ईयर पहले लॉन्च हुआ था। तो अब जान लेते हैं, पहले पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं और जानते हैं कि इसमें फर्स्ट इसका क्या कारण है कि ray ban sunglasses इतना महंगा मिलता है। दोस्तों, जो पहला कारण है इसकी Brand Value. दोस्तों, ये 90 साल से पुराना ब्रांड है और इस ब्रांड को बनाने के लिए कंपनी ने बहुत ज़्यादा मेहनत किया हुआ है। आप जानते हैं कि इसकी क्वालिटी, इसकी जो लेंस की क्वालिटी होती है, इसकी जो फ्रेम की क्वालिटी होती है वो बेस्ट होती है। तो ये जो सनग्लास है ray ban, इसकी Brand Value बहुत अच्छी है, इसके लिए ये sunglasses इतने महंगे आपको मिलते हैं। दोस्तों, कंपनी ने 90 साल खर्च किया है इसकी Brand Value तैयार करने में। एक बार किसी भी प्रोडक्ट की Brand Value Brand Value बढ़ जाती है तो उसको कंपनी अपने हिसाब से उसके प्राइस को कम या ज़्यादा कर सकती है। तो आप नोट कर लीजिए, किसी भी चीज़ की एक ब्रांड बनाने के लिए उसकी क्वालिटी, उसके प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं हम दूसरे अपने पॉइंट की तरफ।
दोस्तों, जो हमारा दूसरा पॉइंट है है quality of material. Ray ban sunglasses highly quality के Material यूज़ करते हैं। जैसे जो इनका मेटल Material होता है वो हाई क्वालिटी का Material होता है और जो भी प्लास्टिक Material हो हाई acetate Material से ये बनाते हैं। ऐसे ही ये लेंस Material में जो यूज़ करते हैं वो भी हाई क्वालिटी का लेंस Material यूज़ किया किया करते हैं। उसमें जो ग्लास Material होता है, ग्लास जो Material ये आप जानते हैं कि ray ban का टफन glasses होता है जो कि ईजिली ड्रॉप होने पे नहीं टूटता है, ईजिली ये गिर भी जाता है तो नहीं टूटता है। और इसकी जो फ्रेम होती है ये जल्दी कोरोजन नहीं होती है, तो ये कोरोजन और इनकी प्लेटिंग बहुत ही हाई क्वालिटी में बनाया जाता है। अभी ये कंपनी titanium Material में भी बहुत सारे फ्रेम के मेटल बनाते हैं जो कि बहुत ही हाई क्वालिटी की Material होता है। दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में वो पॉइंट रखने वाला हूं जो कि इस पूरे वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं तो आप बीच में भूल जाते हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने तीसरे पॉइंट की तरफ। तीसरा जो पॉइंट है ये design and Innovation. दोस्तों, ray ban कंपनी अपनी design और Innovation पे बहुत ज़्यादा फोकस करती है। ये अपनी design और Innovation के लिए एक पूरा लैब बना के रखे हुए हैं, जहाँ पे ये किसी एक design को तैयार करने के लिए इनके जो इंजीनियर्स हैं वो छः छः आठ आठ महीने खर्च करते हैं और उसकी क्वालिटी चेकअप होती है। उसकी क्वालिटी को दस बार बीस बार ये लोग उसको चेक करते हैं। तो क्वालिटी और इसको Innovation के लिए ये बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं और वो जो पैसा खर्च करते हैं डेफिनेटली वो पैसा आप प्रोडक्ट के ऊपर उसको वो जोड़ के लेते हैं। तो जो तीसरा पॉइंट था वो था design और Innovation पे बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं, इसके लिए ray ban आपके sunglasses थोड़े महंगे हो जाते हैं। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं अपने चौथे पॉइंट की तरफ। दोस्तों, चौथा जो पॉइंट है वो है manufacturing, marketing and distribution. दोस्तों, ray ban कंपनी अपनी manufacturing पे और marketing और डिस्ट्रीब्यूशन पे बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करती है और इनके एड्स भी आप टीवी पे भी देख सकते हैं और अलग-अलग सोशल मीडिया पे ये अपने एड्स लगा के रखते हैं। तो इसका जो खर्च आता है वो भी आपके सनग्लास के ऊपर पड़ता है। तो इनका manufacturing यूनिट बहुत बड़ा है, ये पूरे विश्व की बड़ी कंपनियों में आती है। तो इनका manufacturing एंड marketing के ऊपर काफ़ी खर्चा होता है, तो वो भी आपके sunglasses पे जोड़ के रखा जाता है। दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट पॉइंट और जो हमारा आखिरी पॉइंट है और एक काफ़ी अहम पॉइंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो दोस्तों जो आखिरी पॉइंट है Monopoly in Industry. दोस्तों, ray ban कंपनी जो ray ban बनाने वाली कंपनी है वो Industry में Monopoly क्रिएट करके रखी है। Monopoly क्या होता है कि एक ही कंपनी का लगभग अपने Industry में ज़्यादा मार्केट शेयर पे कब्जा होना, उसको Monopoly बोलते हैं। तो जैसे कि आपको मालूम होगा कि ray ban बनाने वाली कंपनी Luxottica है, जो ray ban कंपनी को 1909 में खरीद लिया था, 1999 में इसको खरीद लिया था। तब से Luxottica कंपनी ray ban sunglasses को बनाती है और Luxottica कंपनी जो है विश्व में सबसे बड़ी सनग्लास ब्रांड मेकर कंपनी है और इसका जो सनग्लास के हाई क्वालिटी या जो ब्रांडेड सेक्शन है उसमें लगभग 80% मार्केट पे इनका कब्जा है। जब आप समझ सकते हैं अगर 80% मार्केट पे किसी कंपनी, एक कंपनी का कब्जा रहेगा तो अपने हिसाब से उस Industry को चला सकते हैं। इनका अगर बहुत सारी कंपनियों को इन्होंने खरीद लेते हैं, जैसे कि इस सनग्लास हट करके कंपनी था उसको भी इन्होंने खरीद लिया है। और दूसरी जो बड़ी होने वाली कंपनियां हैं या तो वहाँ उनको ये कंपनी खरीद लेती है या तो फिर अगर वो नहीं बेचते हैं तो उनके स्टोर से ये अपना प्रोडक्ट हटा लेती है, तो मजबूरन उस कंपनी को बेचना पड़ता है। और अगर कि कोई कंपनी 10 लाख की है तो उसको ये लोग 50 लाख देके यानी हाई अमाउंट पे करके उसको खरीद लेते हैं। तो इस तरह से इन्होंने पूरे मार्केट में Monopoly क्रिएट करके रखा है और इस आप sunglasses को अपने हिसाब से जो प्राइस में बेचना चाहते हैं बेचते हैं। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से वैल्यू मिला होगा, इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा या जानकारी मिली होगी। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद जानकारी मिली है तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर ज़रूर करिए। दोस्तों और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसको कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए और मुझे वो भी सजेस्ट करिए कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं। तो ऐसे ही आप अपनी आंखों का ख्याल रखिए। Love your eyes, protect your eyes. मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।